Dog unique cafe में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आप पग डॉग रख रहे हैं तो आपको डाइट प्लान को जानना बहुत ज़रूरी है, जिसके पीछे बहुत से कारण हैं। क्योंकि दोस्तों पग डॉग अगर चाहे मेल डॉग है चाहे फीमेल डॉग है तो इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, पाचन तंत्र है, काफ़ी कमज़ोर होता है, सेंसिटिव होता है, जिसके कारण डॉग बीमार बड़ा जल्दी पड़ता है। और सबसे बड़ी बात होती है इनका वेट बढ़ना, वज़न एकदम से इतना ज़्यादा बढ़ जाता है अगर डाइट प्लान सही नहीं है तो वेट बढ़ने के बाद भी बहुत सी परेशानियाँ आने लग जाती है। डॉग में कुछ एलर्जिक कंडीशन जो पैदा होने लग जाती है। तो इसलिए क्या है कि पग डॉग के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। डाइट प्लान अपन डॉग को क्या देना चाहिए, तो अपन पूरा अपन जो नाइन्थ मंथ तक क्या है कि इसके डाइट प्लान के बारे में जानेंगे कि नाइन मंथ तक अपन क्या क्या अपन को डॉग को देना चाहिए, जिसके कारण क्या है कि डॉग में कोई परेशानी नहीं आए। तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अपने को इस बात को जानना ज़रूरी है कि कुछ चीज़ें हैं डॉग के लिए बिल्कुल ही अवॉइड है, वो अपन पग डॉग को नहीं दे सकते हैं। जैसे मीठा है, नमकीन है, नमक है, दूध है, तो ये चीज़ें बिल्कुल अपन जो पग ब्रीड है उसको नहीं दे सकते हैं। इवन कोई भी ब्रीड है उसको नहीं देनी चाहिए, नहीं तो डॉग में बहुत सारी एलर्जी कंडीशन आने लग जाती है। डॉग को स्किन इन्फेक्शन हो सकता है, एलर्जिक कोई प्रॉब्लम हो सकती है, हेयर फॉल भी जो डॉग का बढ़ जाता है। सबसे पहले तो अपने को इन जो दो चार चीज़ें हैं इनको अपने अवॉइड करना होगा। अब बात करते हैं कि जीरो डे से वन मंथ तक अपने को पपी जब ला रहे हैं तो अपने को किस बात का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले तो अपन छोटा पपी बिल्कुल ना लावें। एक मंथ से कम एज का अगर पपी अपन ला रहे हैं तो उसको बिल्कुल ना लावें। पहले आप यहाँ बुक करके रख लेवें, उसको मदर फीडिंग करने देवें, क्योंकि अगर पपी मदर फीडिंग करेगा तो उसकी इम्यूनिटी है बहुत अच्छी होगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि छोटा पपी बिल्कुल ना लावें, वन मंथ से ऊपर का अगर पपी ला रहे हो तो वो बेस्ट है। तो दोस्तों अगर वहाँ पे आप पपी अगर लेके आते हो तो आपको क्या है कि वहाँ पे पपी को मिल्क रिप्लेसर आपको देना चाहिए। पंद्रह से बीस एम एल अपन तीन से चार बार अपन दिन में दे सकते हैं। अपने को इस बात का ध्यान रखना होगा। और दोस्तों मिल्क रिप्लेसर है मार्केट में बहुत सी कंपनियों के आते हैं, तो अपने को बड़ा इजीली मिल जाते हैं, वो अपन दे सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं वन मंथ से लेके थ्री मंथ तक अपन पपी को क्या देना चाहिए। तो दोस्तों वहाँ पे पपी स्टार्टर आते हैं, पपी स्टार्टर फूड आते हैं, वो अपन दे सकते हैं। दिन में चार बार अपने को देना चाहिए पपी को। और दोस्तों कोई भी अपन अगर फूड स्टार्ट कर रहे हैं उसमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि शुरुआत की जो मात्रा है अपन काफ़ी कम रखनी है, धीरे धीरे उसको नॉर्मल अपन जो फीडिंग पे अपन लेके आएंगे। तो एक महीने से लेके तीन महीने तक अपन क्या करेंगे, पपी स्टार्टर अपन पपी के लिए चालू करेंगे, शुरू करेंगे, दिन में तीन से चार बार अपन देंगे। अब दोस्तों बात करते हैं चार मंथ से लेके सिक्स मंथ तक अपन पपी को क्या देना चाहिए। तो दोस्तों चार महीने से लेके छः महीने तक अपन क्या करेंगे, पपी जब चार महीने का होगा तो वहाँ पे अपन पपी स्टार्टर फूड को धीरे धीरे कम करके बंद कर देंगे और पपी फूड पे अपन लेके आएंगे। मार्केट में अपने को पपी फूड मिल जाता है, जब चार महीने का होता है तब अपन शुरू कर सकते हैं। उसके साथ में अपन क्या करें, राइस भी अपन दोस्तों दे सकते हैं और दही इसमें सबसे बेस्ट अपन कर्ड दही दे सकते हैं, दही और राइस मिक्स करके भी दे सकते हैं। पनीर दोस्तों अपन दे सकते हैं।
स्वीट पोटैटो अपन बॉईल करके दे सकते हैं। और वेजिटेबल्स अपन क्या है, जितने भी वेजिटेबल अपन हैं देने होते हैं वो हल्का आ, उनको चॉप करके और बॉईल करके अपने को देने चाहिए। वेजिटेबल्स में अपन क्या है कि चार से छः महीने तक के एज के पपी को अपन क्या है कि कद्दू दे सकते हैं, स्वीट पोटैटो दे सकते हैं, मटर दे सकते हैं, गाजर दे सकते हैं, ब्रोकली दे सकते हैं। और इन सभी को क्या है कि हल्का चॉप, थोड़ा चॉप करें, बारीक करें और बारीक करने के बाद बॉईल करें, उसके बाद अपन इसको देना चाहिए। और अपन जहाँ तक फ्रूट की बात करते हैं, फ्रूट में दोस्तों अपन एप्पल दे सकते हैं, बनाना दे सकते हैं, पपीता दे सकते हैं। इनके बहुत से फ़ायदे हैं, इन पे हमने एक अलग सी वीडियो बना रखी है। एप्पल को देते वक्त अपने को इस बात का ध्यान रखना होगा कि एप्पल का जो ऊपर का छिलका उतारें, उसके अंदर के बीज निकालें, उसके बाद अपन ये चीज़ें अपन देनी है। और साथ में दोस्तों ये जो चीज़ें हैं अपन एक दो दिन के गैप से देनी है, लगातार नहीं इनको यूज़ करना है। जो पपी फूड है वो अपन कंटिन्यूटी में अपन चलने देंगे। और दोस्तों जहाँ तक बात आती है मीट की, सिक्स मंथ तक की एज में अपन जो डॉग है, पपी है, उसको अपन नॉन वेज अपन नहीं देंगे, जैसे चिकन है, मीट है, इस तरह की अपन चीज़ें बिल्कुल भी नहीं देंगे। और दोस्तों चार महीने की एज से लेके सिक्स मंथ तक की एज तक अपन क्या करना है, पपी को दिन में दो बार फीडिंग करानी है। गर्मियों का मौसम है, वहाँ पे क्या है कि दिन बड़े होते हैं काफ़ी ज़्यादा, तो वहाँ पे अपन तीन बार भी अपन डॉग को क्या है कि फूड अपन जो दे सकते हैं, खाना अपन दे सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं छः मंथ से लेकर पपी नौ मंथ तक अपने को क्या देना चाहिए। जब दोस्तों पपी अपना जो छः मंथ से ऊपर हो जाता है तो वहाँ पे दोस्तों अपन पपी को पपी फूड तो अपन देना ही है, पर इसके साथ में अपन चिकन दे सकते हैं, मीट दे सकते हैं, फ़िश भी दोस्तों अपन दे सकते हैं, बोन भी अपन दे सकते हैं। तो ये चीज़ें अपन इनके साथ ऐड कर सकते हैं। बाकी अपन राइस है, दही है, पनीर है, स्वीट पोटैटो है, गाजर है, एप्पल है, तो वो अपन क्या है कि इस एज में अपन दे सकते हैं। और साथ में दोस्तों अपन चपाती नहीं देनी है, पर इसकी जगह एक मल्टीग्रेन चपाती आती है जिस पे हमने वीडियो बना रखी है। तो जैसे ही आपका डॉग जब बड़ा होता है तो अपन क्या है कि मल्टीग्रेन चपाती है, तो वो उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके अपन देख सकते हैं कैसे अपन दे जो इसको बनाना होता है, कौन-कौन से अपन ग्रेन्स लेने होते हैं। तो दोस्तों वो अपन मल्टीग्रेन चपाती है वो अपन डॉग को दे सकते हैं, बहुत ही अच्छी है ये डॉग के लिए। और दोस्तों साथ ही साथ क्या करें कि डॉग को अपन मल्टीविटामिन लीवर टॉनिक है ये अपन देते रहें अपने पशु चिकित्सक के परामर्श के अनुसार। और डॉग की समय समय पर पपी एज से ही अपन डिवॉर्मिंग और उसकी वैक्सीनेशन करवाते रहें, जिससे डॉग जो आने वाली बीमारियों से बचेगा। इसके साथ ही आप अपने डॉग के लिए साफ़ सुथरे पानी की व्यवस्था करें, उसका जो रहने का स्थान है, बैठने का स्थान है, साफ़ सुथरा रखें। और दोस्तों डाइट के साथ साथ डॉग की एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आप सुबह शाम डॉग को वॉक पे लेके जाएं, उसकी एक्सरसाइज करावें। नहीं तो पग डॉग के में सबसे बड़ी समस्या ये रहती है कि अगर कभी-कभी डाइट प्लान नॉर्मल होता है फिर भी उनका वेट बढ़ने लग जाता है और वेट बढ़ने से परेशानी आती है। तो वहाँ पे आपको डॉग की एक्सरसाइज जो है बहुत ज़रूरी है, इस बात का भी आपने ध्यान रखना होगा। और दोस्तों ये डाइट प्लान कोई पर्टिकुलर पक्का नहीं है, इसमें अपन क्या है कि अपने विवेक के अनुसार अपन इसमें जो और डाइट अपन ऐड कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपको जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।